अभी हाल ही में आपने देखा है कि महाराष्ट्र में जो राजनीतिक उठापटक हुई है, ये कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी आपने देखा होगा, कर्नाटक देख लीजिए आप लोग, या गोवा देख लीजिए आप लोग, या फिर आप देखिए मध्य प्रदेश चले जाइए आप लोग। इस तरह की उठापटक एक पार्टी के विधायक दूसरी पार्टी में या अपनी ही पार्टी से बगावत करने के कई मामले आ चुके हैं। और आप देखिए महाराष्ट्र में शिवसेना ने, शिवसेना के विधायकों ने जिस तरह से अपनी ही पार्टी से बगावत की, और आप देखिए भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर सरकार भी बना ली है और एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री भी बन बैठे हैं। अब आप देखिए पार्टी की लड़ाई है कि वो कह रहे हैं कि हमारी है पार्टी, हम ही असली शिवसेना है, और वो कह रहे हैं हम ही असली शिवसेना है। एक बार महाराष्ट्र के बारे में आप लोग एक सामान्य जानकारी देख लीजिए, उसके बाद हम लोग दल बदल जो कानून है ना उस पर विस्तार से बात करते हैं। जो आपकी दसवीं अनुसूची है ना उस पर भी विस्तार से बात करते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि आपकी परीक्षाओं में इनसे क्वेश्चंस पूछे रहे हैं और पूछे जाते रहेंगे। और वैसे भी एक सामान्य जानकारी के लिए आप लोगों को इस टॉपिक के बारे में मालूम होना चाहिए, क्योंकि आपने जिस विधायक को चुना है वो किसी और पार्टी में शामिल हो जाता है तो आपको दुख तो होगा ही। या आप देखिए किसी और पार्टी को आप लोगों ने चुना है और उसके जो मेंबर हैं, जो सदस्य हैं विधानसभा के या लोकसभा के, वो किसी और पार्टी में शामिल हो जाते हैं, उस सरकार को गिरा देते हैं, तब भी दुख होगा। तो महाराष्ट्र की बात करें तो मुंबई यहाँ की राजधानी है। और आप देखेंगे कि 1 मई 1960 में इसे राज्य का दर्जा दिया गया था, राज्य बनाया गया था। यहाँ विधानसभा में 288 सीटें हैं, विधान परिषद में 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। कितनी? 48 सीटें हैं। और आप देखेंगे 1985 की बात है, 1985 में संविधान में 10वीं अनुसूची को शामिल किए जाने के बावजूद विधानमंडल सदस्यों द्वारा अपने कार्यकाल के दौरान राजनीतिक दल बदले जाने का अभ्यास आज भी बेरोक बेरोक टोक जारी है। और वो एक कहते हैं ना, एक कहावत आप लोगों ने सुनी होगी कि जब ताला बनता है तो चोर क्या करते हैं कि चाबी बना ही लेते हैं, तो वही विधायकों का भी है। आप देखिए कि दल बदल विरोधी कानून आ चुका है, लेकिन फिर भी वो रास्ता निकाल ही लेते हैं। दसवीं अनुसूची को आमतौर पर आप लोग दल बदल विरोधी कानून के रूप में जानते हैं और इसका उद्देश्य कार्यकाल के दौरान विधानमंडल सदस्यों द्वारा राजनीतिक दल बदले जाने के अभ्यास पर रोक लगाई जा सके। और महाराष्ट्र में हाल ही के राजनीतिक संकट और इससे पूर्व के कई दृष्टांत इस बात की ताकीद करते हैं कि दसवीं अनुसूची क्या कर सकती है और क्या नहीं कर सकती है। अब आप सभी के मन में ये सवाल भी आ रहा होगा कि आखिर ये दल विरोधी कानून है क्या, इसका मतलब क्या है। तो दल दल विरोधी कानून एक राजनीतिक दल छोड़कर दूसरे राजनीतिक दल में शामिल होने के लिए संसद या राज्य विधानमंडल सदस्यों को दंडित करता है। यानी कि कहने का मतलब है कि एक पार्टी से चुना गया कोई विधायक या निर्दलीय चुना गया या मनोनीत किया गया और वो किसी और पार्टी में शामिल होता है तो उसकी योग्यता पर सवाल खड़े करता है। उसकी आप देखिए कि सदस्यता भी खत्म की जा सकती है, उसे दंडित भी किया जा सकता है। और संसद ने इसे वर्ष 1985 में बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से दसवीं अनुसूची के रूप में संविधान में शामिल किया था। तो यहाँ आप लोगों को तीन पॉइंट याद रखना है और ये कई परीक्षाओं में क्वेश्चंस बन चुका है। ये दल बदल विरोधी कानून कब आया था? 1985 की बात है। जो बावनवां संविधान संशोधन हुआ था उसके माध्यम से दसवीं अनुसूची जोड़ी गई थी उसी में। और इसका उद्देश्य क्या है? सदस्य द्वारा, सदस्यों द्वारा राजनीतिक संबद्धता बदलने की बढ़ती प्रवृत्ति पर रोक लगाई जा सके और इस प्रकार से सरकारों के लिए स्थिरता लाई जा सके। कहने का सीधा सा मतलब ये है कि एक पार्टी से दूसरी पार्टी में अगर सदस्य शामिल होंगे तो आप देखिए कि सरकार स्थायी ही नहीं रह पाएंगी। कब किसकी सरकार गिर जाए, कब किसकी सरकार बन जाए। उस सरकार को स्थायी रूप देने के लिए इस कानून को एक तरह से लाया गया। और यह किसी अन्य राजनीतिक दल में दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता के प्रावधान को निर्धारित करता है। उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव के बाद निर-, निर्वाचित सदस्यों द्वारा दल बदलने से कई राज्य सरकारों की पतन की प्रतिक्रिया में इस अधिनियम को लाया गया था। उन्नीस सौ सड़सठ तक तो आप देखेंगे कि एक चत कांग्रेस का शासन रहा है, कांग्रेस ही चुनाव जीतती थी। लेकिन उन्नीस सौ सड़सठ के बाद आइए आप लोग तो आप देखते हैं कि विभिन्न राजनीतिक पार्टियों का गठन हुआ और उनका एक तरह से मजबूत हुई हुई। हालांकि इसमें आप देखेंगे सांसद विधायकों के किसी समूह को किसी राजनीतिक किसी अन्य दल में शामिल होने या विलय की अनुमति प्राप्त है और वे किसी दंड से मुक्त रखे गए हैं। और यह दल बदल के लिए प्रोत्साहन करने या ऐसे सदस्यों को शामिल करने वाले राजनीतिक दलों को भी दंडित नहीं करता है। लेकिन यहाँ आप देखिए शर्तें रखी गई हैं, यानी कि कहने का मतलब है कि आप देखिए कि अगर कोई विधायक, कुछ विधायक एक पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में जाते हैं तो उनकी आप देखिए सदस्यता नहीं जाएगी और ना ही जिस पार्टी में वो शामिल हो रहा है उसे किसी तरह का दंड दिया जाएगा। इसके लिए लेकिन, लेकिन शर्त है। क्या शर्त है? ये उन्नीस सौ पचासी में ये शर्त रखी गई थी कि किसी राजनीतिक दल के निर्वाचित सदस्यों के एक तिहाई सदस्यों द्वारा दल बदल को विलय माना जाता है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि अगर किसी राजनीतिक पार्टी के एक तिहाई सदस्य उस पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी में शामिल होते हैं तो उनकी उनकी विधायकी पर या संसदीय पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, उन्हें कोई दंड नहीं मिलेगा। लेकिन आप देखें कि इक्यानवेवें संविधान संशोधन 2003 में इस शर्त को बदल दिया गया। अब क्या कहा गया? और अब कहा गया कि कानून की नज़र में वैधता के लिए किसी दल के कम से कम दो तिहाई निर्वाचित सदस्य अन्य किसी दल में विलय के पक्ष में होने चाहिए। और इसका उदाहरण आपको दे देते हैं। आप देखिए शिवसेना, जब तक आपने देखा था कि दो तिहाई सदस्य शिंदे के पास नहीं पहुंचे थे, शिंदे ने कोई कदम नहीं उठाया था। अब आप देखिए कि दो तिहाई सदस्य लगभग उनचास, उनतालीस, चालीस विधायक शिंदे के पास आ चुके हैं, छप्पन विधायक में से। तो आप देखिए इसीलिए उन्होंने अब अप, अपने एक तरह से ताश के पत्ते कहिए आप लोग खोल दिए और मुख्यमंत्री बन बैठे हैं। और मध्य प्रदेश में चले जाइए कुछ समय पहले, सिंधिया गुट, आपने देखा था कि कमलनाथ सरकार थी, उसे गिरा दिया था। लेकिन उसके बाद आपने देखा था कि उनके पास दो तिहाई सदस्य नहीं थे, इसीलिए सभी विधायकों ने इस्तीफा दे दिया था। उसके बाद आप देखिए उन्होंने दोबारा चुनाव लड़ा था और उसमें से कुछ हार गए थे, कुछ जीत कर चले गए थे। तो ये आप लोगों को साफ याद होना चाहिए। कानून के तहत अयोग्य घोषित सदस्य उसी सदन में पुनः निर्वाचित के लिए किसी भी राजनीतिक दल की ओर से चुनाव में खड़े हो सकते हैं। मान लीजिए कि किसी सदस्य की कानून के तहत आप देखिए अयोग्य घोषित किए गए, यानी कि उनकी विधानसभा या लोकसभा सदस्यता चली जाती है, तो फिर आप देखिए वो किसी भी राजनीतिक दल की ओर से चुनाव लड़ सकते हैं और वो एक तरह से विधायक या लोकसभा सदस्य बन सकते हैं। लेकिन उसी बार की उनकी सदस्यता जाएगी। आगे ऐसा नहीं है कि उन पर कोई पाबंदी लगाई गई हो कि पाँच साल के लिए, दस साल के लिए चुनाव नहीं लड़ सकते हैं। और इसीलिए देख देखिए आप लोग, अगर मध्य प्रदेश में देखिए आप लोग, तो वो उन्होंने सदस्यता दे दी थी, त्याग दी थी, इस्तीफा दे दिया था, उसके बाद चुनाव में गए थे वो लोग। अगर आप देखिए दल बदल विरोध कानून के अंतर्गत उनकी सदस्यता जाती, तब भी वो आप देखिए कि चुनाव लड़ पाते किसी भी पार्टी से, भारतीय जनता पार्टी से बाकी लड़े थे ना, आपने देखा भी होगा। दल बदल के आधार पर निर्भरता संबंधी प्रश्नों पर निर्णय देने से सदन के सभापति या अध्यक्ष को संदर्भित किया जाता है और यह न्यायिक समीक्षा के अधीन होता है। कहने का मतलब है, सबसे अच्छी बात यह है कि सभापति और जैसे आप देखिए विधानसभा का अध्यक्ष या लोकसभा का अध्यक्ष ही तय करता है ये सभी, और न्यायिक समीक्षा के अधीन भी होता है। आप देखिए चुनौती भी दे सकते हैं न्यायालय में। हालांकि कानून द्वारा कोई समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है जिसके अंदर पीठासीन अधिकारी द्वारा दल बदल मामले पर निर्णय दे दिया जाना चाहिए, और कई राज्यों में लंबे समय तक ये प्रकरण टला रहता है। निर्भरता कहने का मतलब है कि अयोग्य घोषित करना।
स्वैच्छिक त्याग, यदि कोई निर्वाचित सदस्य स्वेच्छा से किसी राजनीतिक दल की सदस्यता छोड़ देता है तब उस पर लागू भी होगा। निर्देशों का उल्लंघन, यदि वह ऐसे राजनीतिक दल द्वारा जिसका वह सदस्य है अथवा उसके द्वारा इस निमित्त प्राधिकृत किसी व्यक्ति या प्राधिकारी द्वारा दिए गए किसी निर्देश के विरुद्ध ऐसे राजनीतिक दल या व्यक्ति या प्राधिकारी की पूर्व अनुज्ञा के बिना ऐसे सदन में मतदान करता है या मतदान से दूर रहता है, तब भी आप देखिए दल बदल कानून के तहत उसे अयोग्य घोषित किया जा सकता है। उसकी निर्भरता के लिए एक पूर्व शर्त के रूप में यह उपबंध है कि उसके राजनीतिक दल या अधिकृत व्यक्ति या प्राधिकारी ने ऐसे मतदान या मतदान से विरसत विरत कर रहने की तिथि से पंद्रह दिन के भीतर उसे माफ नहीं किया है। निर्वाचित सदस्य के बारे में देख लीजिए, यदि कोई स्वतंत्र रूप से निर्वाचित सदस्य किसी राजनीतिक दल में शामिल हो जाता है, यानी कि आप देखिए कोई निर्दलीय सदस्य है, निर्दलीय चुना जाता है, किसी दल से नहीं चुना जाता है, अगर वो किसी पार्टी में शामिल होता है तो उस पर भी आप देखिए एक कानून लागू होगा। मनोनीत सदस्य, यदि कोई मनोनीत सदस्य छह माह की समाप्ति के बाद किसी राजनीतिक दल में शामिल हो जाता है, उसे भी अयोग्य घोषित किया जा सकता है दल बदल कानून के अंतर्गत। अब आप देखिए दल बदल राजनीति दल बदल राजनीतिक व्यवस्था को कैसे प्रभावित करता है, इसको भी देख लीजिए। चुनावी जनादेश का अपमान, दल बदल उन निर्वाचित सदस्यों द्वारा चुनावी जनादेश का अपमान है जो एक दल के टिकट पर चुने जाते हैं, लेकिन फिर मंत्री पद या वित्तीय लाभ के लालच के कारण दूसरे में शामिल होने हो जाने को सुविधाजनक समझते हैं, और यही आजकल आप लोग देख भी रहे हैं। सरकार के सामान्य कार्यकलाप पर प्रभाव, 1960 के दशक में सदन सदस्यों द्वारा लगातार दल बदल की प्रवृत्ति पर आया राम गया राम का कुख्यात नारा गढ़ा गया। ऐसे कई नेता उस समय देखने को मिले कि जो सुबह किसी और पार्टी में थे, दोपहर किसी और पार्टी में थे, शाम तक किसी और पार्टी में मिल गए, जहां जिसने जितना रेट लगाया उसी हिसाब से। दल बदलने से सरकार के लिए अस्थिरता उत्पन्न होती है और प्रशासन भी प्रभावित होता है। और ये आप जानते होंगे उद्धव ठाकरे जैसे ही इस्तीफा दिया, प्रशासन में हड़कंप मच गया और आप देखिए एक जगह से दूसरी जगह भागने लगे। हॉर्स ट्रेडिंग, हॉर्स ट्रेडिंग को बढ़ावा, दल बदल विधायकों की खरीद फरोख्त को भी बढ़ावा देता है, जो स्पष्ट रूप से एक लोकतांत्रिक व्यवस्था के जनादेश के खिलाफ जाता है। अब आप देखिए कि आपकी सरकार बनी, आपके विधायकों को किसी ने अच्छी खासी रकम दी, लालच दिया, खरीद की बात की, वो किसी और पार्टी में चले गए और आप देखिए आपकी सरकार गिर गई या कमजोर हो गई, तब भी तो ये भी तो अपमान ही है। अब देखिए दल बदल विरोधी कानून के साथ कुछ चुनौतियां भी जुड़ी हुई हैं, इन चुनौतियों के बारे में जान लीजिए आप लोग। कानून का पैरा चार ये क्या कहता है? दल बदल विरोधी का पैराग्राफ चार तीन महत्वपूर्ण अवधारणाओं को प्रस्तुत कर राजनीतिक दलों के बीच विलय के लिए एक अपवाद का निर्माण करता है। मूल राजनीतिक दल, जिस राजनीतिक दल से कोई सदस्य संबंधित है और यह आमतौर पर सदन के बाहर सामान्य रूप से किसी दल को संदर्भित कर सकता है। विधान दल, ये आप देखेंगे कि एक सदन के सभी निर्वाचित सदस्यों से मिलकर बनता है जो एक राजनीतिक दल से संबंधित होता है। डीम्ड मर्जर, पैरा चार यह स्पष्ट नहीं करता है कि मूल राजनीतिक दल से अभिप्राय राष्ट्रीय स्तर के दल से है या क्षेत्रीय स्तर के दल से है, जबकि भारतीय निर्वाचन आयोग राजनीतिक दलों को इसी रूप में मान्यता देता है। यहाँ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात हुई तो इसके बारे में भी जान लीजिए। आप सभी जानते हैं जो आपके विधानसभा के चुनाव होते हैं, राज्यसभा के चुनाव होते हैं, विधान परिषद, लोकसभा या राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव होते हैं, इसके लिए आप देखते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ही देखभाल करता है। और आपको मालूम होगा कि अनुच्छेद आप लोगों ने 324 आप पढ़े होंगे, ये चुनाव आयोग से संबंधित है और 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। पैरा चार के अनुसार विलय तभी हो सकता है जब एक मूल राजनीतिक दल या का किसी अन्य राजनीतिक दल में विलय हो या विधान दल के कम से कम दो तिहाई सदस्य उस विलय के लिए सहमत हों। और आप देखिए कि इसमें आपको शिवसेना में दिखाई भी दे रहे हैं। पैरा चार एक कानूनी कल्पना का निर्माण करता हुआ प्रतीत होता है ताकि यह इंगित किया जा सके कि एक विधान दल के दो तिहाई सदस्यों के विलय को राजनीतिक दलों का विलय माना जा सकता है और भले ही मूल राजनीतिक दल का किसी अन्य दल में वास्तविक विलय ना हुआ हो। प्रतिनिधि और संसदीय लोकतंत्र के को कमजोर करना, दल बदल विरोधी कानून के लागू होने के बाद सांसद या विधायक को पार्टी के निर्देशों का आँख बंद करके पालन करना होता है। उन्हें अपने विवेक से मतदान करने की कोई स्वतंत्रता नहीं होती है, चाहे आप देखिए वो प्रस्ताव सही हो या गलत हो, उन्हें पार्टी की हर बात माननी पड़ती है। दल बदल विरोधी कानून के कारण निर्वाचित सदस्यों को मुख्य रूप से राजनीतिक दल के प्रति जवाबदेह रखकर जवाबदेही की जंजीर को तोड़ा गया है। और अध्यक्ष की विवादास्पद भूमिका, यानी कि दल बदल विरोधी मामले में सदन के सभापति या अध्यक्ष की कार्यवाही की समय सीमा के बारे में कानून में कोई स्पष्ट नहीं, स्पष्टता नहीं है। कुछ मामले में छह माह से तीन माह तक का समय लग जाता है और ऐसे दृष्टांत भी मिलते हैं जब कार्यकाल समाप्त होने के बाद मामलों का, मामले का निपटारा होता है। विभाजन की कोई मान्यता नहीं है। इक्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के कारण दल बदल विरोधी कानून ने दल बदल विरोधी निर्णय के लिए अपवाद या छूट का निर्माण भी किया है, लेकिन यह संशोधन विधान दल में विभाजन को मान्यता नहीं देता है, इसके बजाय विलय को मान्यता देता है। और केवल एक साथ कई सदस्यों को दल बदल की अनुमति, यह एक साथ कई सदस्यों को दल बदल की अनुमति देता है, लेकिन बारी बारी से एक एक करके सदस्यों द्वारा दल परिवर्तन की अनुमति नहीं देता है। यानी कि एक आज चला जाए, एक कल चला जाए, परसों चला जाए। आप देखिए दो तिहाइयों को जाना होगा तभी आप देखिए उनकी जो विधायकी है या संसदीय लोकसभा सदस्यता है वो बनी रहेगी। अगर एक एक जाएँगे तो उनकी खत्म हो सकती है। और इसमें निहित कमियों को दूर करने के लिए संशोधन की आवश्यकता है।
और इस संबंध में चिंता जताई गई कि थी कि यदि कोई राजनेता किसी पार्टी को छोड़ता है तो वह ऐसा कर सकता है, लेकिन उस अवधि के दौरान उसे नई पार्टी में कोई पद नहीं दिया जाना चाहिए। सदन में बहस और बहस और चर्चा पर प्रभाव। आप देखेंगे दल बदल विरोधी कानून ने भारत में बहस और चर्चा के लोकतंत्र के बजाय राजनीतिक दलों और संख्याओं के लोकतंत्र का निर्माण किया है और इस तरह यह असहमति और दल बदल के बीच अंतर नहीं करता और किसी भी कानून के संबंध में संसदीय विचार विमर्श को कमजोर करता है। दल दल बदल विरोधी कानून से संबंधित विभिन्न सुझाव भी दिए गए हैं। आप भी सुझाव दे सकते हैं, आप भी सुझाव बता सकते हैं। तो चुनाव आयोग ने सुझाव दिया कि दल बदल के मामलों में इसके लिए निर्णायक प्राधिकारी होना चाहिए। दूसरों दूसरा तर्क दिया गया है कि राष्ट्रपति और राज्यपालों को दल बदल याचिकाओं पर सुनवाई करनी चाहिए। सर्वोच्च न्यायालय ने सुझाव दिया कि संसद को उच्च न्यायपालिका की एक सेवानिवृत्त न्यायाधीश की अध्यक्षता में स्वतंत्र न्यायाधिकरण का गठन करना चाहिए ताकि दल बदल के मामलों का तेजी और निष्पक्ष रूप से फैसला किया जा सके। कुछ टिप्पणीकारों ने भी सुझाव दिया है यह कानून विफल हो गया है और इसे हटाने की सिफारिश की है। और पूर्व राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी ने सुझाव दिया कि यह केवल अविश्वास प्रस्ताव के मामले में सरकार को बचाने के लिए लागू होता है। और आप देखें कि दल बदल विरोधी कानून को और अधिक प्रभावी बनाने के लिए क्या किया जा सकता है। दल बदल दल बदल विरोधी कानून का तर्कसंगत उपयोग। कई विशेषज्ञों ने सुझाव दिया है कि कानून केवल उन मतों के लिए मान्य होना चाहिए जो सरकार की अस्थिरता का निर्धारण करते हैं। उदाहरण के लिए वार्षिक बजट या अविश्वास प्रस्ताव का पारित होना। चुनाव आयोग की सलाह क्या है? राष्ट्रीय संविधान कार कार्यकरण समीक्षा आयोग सहित विभिन्न आयोगों ने अनुशंसा की है कि किसी सदस्य को अयोग्य घोषित करने का निर्णय पीठासीन अधिकारी के बजाय राष्ट्रपति सांसदों के मामले में और राज्यपाल विधायकों के मामले में को सौंपा जाना चाहिए, जहां वे चुनाव आयोग की सलाह पर निर्णय लें। अयोग्यता से निपटने के लिए स्वतंत्र प्राधिकरण की बात की गई है। होलोहान मामले के निर्णय में न्यायमूर्ति वर्मा ने कहा था कि अध्यक्ष का कार्यकाल सदन में बहुमत के लिए निरंतर समर्थन पर निर्भर है और इसलिए वह एक ऐसे स्वतंत्र न्याय न्यायिक प्राधिकरण की आवश्यकता को पूरा नहीं करते हैं। साथ ही मामले में एकमात्र मध्यस्थ के रूप में उसकी पसंद मूल संरचना के लिए एक अनिवार्य गुण का उल्लंघन करती है। इस प्रकार दल बदल के मामलों से निपटने के लिए एक स्वतंत्र प्राधिकरण की आवश्यकता है। अंतरादल लोकतंत्र के सिद्धांत को बढ़ावा देना। विधि आयोग ने अपनी रिपोर्ट एक सौ सत्तरवीं रिपोर्ट में क्या कहा था? इस तर्क के साथ अंतरादल लोकतंत्र के महत्व को रेखांकित किया है कि कोई राजनीतिक दल अपने कार्यकरण में आंतरिक रूप से तानाशाह और ब्रह्मा रूप से लोकतांत्रिक नहीं हो सकता है।
और इसलिए राजनीतिक दलों को अपने सदस्यों की राय सुननी चाहिए और उस पर चर्चा करनी चाहिए, और यह सदस्यों को भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्रदान करेगा और आंतरिक दल लोकतंत्र को बढ़ावा देगा। आप सभी जानिए, देखिए अगर आप देखिए कि कोई व्हिप जारी किया गया है किसी राजनीतिक दल के द्वारा, आप देखिए वो चाहे गलत गलत दिशा में हो, लेकिन आप देखिए वहाँ उसके जो विधायक होंगे, सांसद होंगे, वो उसे मानने के लिए बाध्य होंगे और वो सही नहीं कह सकते हैं। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा विश्लेषण, भविष्य में दल बदल विरोधी कानून के उपयोग का मार्गदर्शन करने हेतु सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दसवीं अनुसूची का एक अकादमिक पुनरीक्षण करने का यह उपयुक्त समय है और इस दिशा में शीघ्र प्रयास किए जाने चाहिए। तो ये कहानी है आपकी दल बदल कानून की और दसवीं अनुसूची की। इसके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग रख सकते हैं, पढ़ते रहिए और जानते रहिए, ठीक है। और किसी टॉपिक के बारे में बात करनी हो तो उस, उसका नाम बताइए, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।